गुट मॉर्निंग स्टुडेंट्स, हांजी बेटा आप सब कैसे हो, आशा करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे, हांजी बेटे हमने ट्यूजडे की वीडियो के अंदर हमने चैप्टर किया था अविकारी शब्द, चैप्टर थर्टीम अविकारी शब्द जिसको शब्द और फिफ्ट में अविकारी, दोनों का अर्थ सीम ही होता है, सबसे पहले हम बात करेंगे अव्यशब्द होते क्या हैं, अव्यशब्द वो होते हैं जो बदलते नहीं हैं, अविकारी भी वही होते हैं कि जिनमें परिवर्तन नहीं होता, तो यहां पे हैं कि जो लिंक, वचन, कारक और काल के अउसार अपना रूप नहीं बदलते उसे हम अव्य या अविकारी शब्द कहते हैं अब ये कितने परकार के होते हैं हमने पहले अपनी वीडियो में देख चुके हैं ये होते हैं पांच परकार के सबसे पहला क्रिया विशेशन, फिर संबंध बोदक, फिर समुच्चे बोदक, फिर विस्मयादी बोदक, फिर लास्ट में निपात तो ये हमने एके करके बहुत अच्छे से बढ़ा है, लेकिन मैं थोड़ा-थोड़ा इसके बारे में फिर भी आपको बताऊंगी कि सबसे पहले हम बात करेंगे क्रिया विशेशन क्रिया विशेशन क्या होता है जो क्रिया की विशेशता बताता है उसे हम क्रिया विशेशन कहते है जैसे कि गोड़ा दोड़ता है तो जो दोड़ना है वो क्रिया है जो गोड़ा है वो करता है लेकिन अगर मैं बोलू कि घोड़ा तेज दोड़ता है तो जो तेज शब्द लगाया है वो क्या है दोड़ने की विशेशता तो दोड़ना क्या है क्रिया तो क्रिया की विशेशता तो उसे हम क्या बोलते हैं क्रिया विशेशन कहते हैं तो इंजिन शब्दों से किरिया कि व्यशता का पता चलता है उसे किरिया व्यशेशन कहते हैं और आगे इसके भी भेद बाच तो कोण-खोण से इसके लोच video ॉच्चण कोण-खिया व viral रिति वच्च वाच्च किलया dwशेशन फिर स्थान वाच्च किरियावशेशन और चोथा परिमान वाच्च किरियावशेशन सबसे पहले रिती वाच्च रिती वाच्च किरियावशेशन क्या होता है जिसमें हमें काम के करने के धंग के बारे में पता चलता है कि काम कैसे हुआ है, जब हम वाक्य में से कैसे का प्रशन आता है, तुम कैसे दिल्ली जाओगे, मैं बस से जाओगा, तो जो कैसे शब्द है, कैसे जो प्रशन आया है, वो अरिती बाच्चत का हमें संकेत देता है, हमें पता चलता है इससे कि आप कभी भी आपको कोई वाक्य दिया गया है किर्याक्षेशन के अंदर तो आप उसका पहले कोशन बना के देखिए वो कब से स्टार्ट होगा वो कैसे से स्टार्ट होगा वो कहां से स्टार्ट होगा तो जो यह कोशन बन रहे हैं तो जो कैसे आएगा जब बनेगा कैसे से बनेगा तो वो रिती वाचप तो मैंने भी आपको बताया है कि कहां का भी कोशन है कि तुम कहां बैठे थे, मैं ऊपर बैठा था, तुम कहां गए थे, मैं दिल्ली गया था, तो जो कहां शब्द है, जो कहां का प्रशन आया है, वो हमें क्या बताता है, वो हमें बताता है, स्थान बाच्चक के बारे में, बाग में बैठा था, बगीचे में बैठा था, स्कूल गया था, हॉस्पेटल में था, अपने ओफिस में था, बाहर था, अंदर था, तो ये सारी चीचें जो एक्जामपल हैं, वो क्या है, स्थान वाचक की, उसके बाद हम बात करते हैं काल वाचक की, काल वाचक हमें क्या ब पिछे questions आ गया तो उसका आंस्परम किसमें दे रहे हैं तो उसे हम कालवाचक कहेंगे क्योंकि वो समय की और संकेत कर रहा है कि काम कब हुआ है तो इसलिए उसे हम कालवाचक कहते हैं उसके बाद हम बात करते हैं परिमान वाचक परिमान वाचक में क्या होता है कि हमें उनकी म मात्रा के बारे में पता चलता है तो इसमें कोश्चन क्या बनता है इसमें कोश्चन बन रहा है कि मात्रा के बारे में बताए मैं उसकी कविताओं पर खूब हसा तो इसमें है कि मा थोड़ी परिशान हुई मैं शिक्र ही यह तुमारे लिए प्रयाक्त होगा आज अधिक पर कितना हसा कितना कोशिन है तो वह क्या है उसको हम परिमानवच्चक किर्याप्शेशन कहेंगे अब हम इसका दूसरा टॉपिक लेगते हैं संबंद बोतक संबंद नाम ही ऐसा है कि जिसका आपस में जो सर्वनाम है और संग्या है या कारक है तो उनके साथ आपस में या सरवनाम के साथ जोडते हैं उसे हम संबंध बोतक शब्द कहते हैं जैसे कि उस मंदिर के समीप मेरा घर है मेरा घर हॉस्पिटल के पास है और संबंध बोतक का एक बात और बता दूं कि इसका कभी भी अकेला पास साथ समीप दूर निकट नहीं आएगा इसका आएगा के साथ के पास के निकट इस तरह किसे के समीप तो वो संबंध बोतक मनता है जो का के की है वो संबंध है कारक का जो हम लेते हैं संबंध कारक उसमें का के की होता है तो का के की संग्या और सरवनाम को बीच में जोडने का कारिया करता है अब हम बात करते हैं समुच्य बोदक समुच्य बोदक क्या होता है कि हमारे पास दो वाक्याश दिये गए हैं तो उनको जोड कर बनाना है तो उसके अंदर और आ जाएगा इसलिए आ जाएगा क्यों की आ जाएगा तो आ जाएगा जहां आ जाएगा तो ये जो है ये शब्द हमें समुच्य अबोदक शब्द हम इने कहते है जो अविकारी शब्द दो शब्दों वाक्यांशों अथ्वा उप वाक्यों को आपस में जोड़ते हैं उसे हम समुच्य अबोदक शब्द कहते हैं जैसे कि शुरूती तथा करनी का अच्छा गाती है अब तथा और राम और शाम दोनों बहुत पके दोस्त हैं और तथा क्योंकि इसलिए तो ये जो शब्द है ये सारे शब्द समुच्या बोदक शब्द होते हैं आगे हम बात करते हैं विस्मियादी बोदक किया होता है जैसे कि नाम से ही हमें पता चल रहा है विसमय, विसमय का मतलब हैरानी देने वाले, चाहे वो अर्ष से हो, चाहे वो शोक से हो, चाहे वो दुख से हो, चाहे वो किसी गंदगी से हो, चाहे वो मतलब परशंसा भरा हो, एकदम से कुछ अच्छा चीज देख लेनी तो परशंस करते हैं जो इसकी जो डेफिनिशन आएगी वो है जो शब्द आश्चर्य हर्श शोक ग्रीना तता भै की भावों को परगट करते हैं तो उन्हें हम विस्म्यादी बोदक कहते हैं कि आगे हैं आगे आपके इसके अंदर एक तॉपिक और दिया गया है निपात का अर्थ होता है यह आपको में अच्छे से समझा दू कि मिपार वो होता है जो एक छोटा सा शब्द लगने पर ही हमारे वाक्या पे और ज्यादा वाक्या के अर्थ पे और ज्यादा बल देता है जैसे कि मैं तो जाऊंगा ही अब ही जो लग गया ही का मतलब है कि कोई और जाए या ना जाए मैं तो जाऊंगा ही इस पे वो बल दे रहा है इस बाग पे इस पे वो अपना बल दे रहा है ही शब्द जो है वो बल दे रहा है इस रिके के बहुत सारे शब्द हैं जो अपने ही वाक्या पर बल देते हैं जिसको हम निपात कहते हैं तो इसमें हिंदी में कुछ ऐसे भी शब्द है जो वाक्य में परियोग किये गए किसी शब्द के बाद लगकर उसके अर्थ में विशेश परकार का बल देते हैं तो उन्हें हम निपात कहते हैं अलांकि इनका अपना कोई अर्थ नहीं होता है अगर मैं अकेला ही बोलू तो उसका कोई अर्थ नहीं होता लेकिन जब मैं जाओंगा ही मैंनों उसके साथ लगा दिया तो वो बल पूर्वक्ष वाक्या बन गया तुम तो कोई भी काम ठीक से नहीं कर सकते तो तो क्यों लगा है तो भी निपात शब्द है इसमें भी बहुत सारे हैं तो, भी, ही, मात्र, केबल, तक, भर, आगी यह सारे क्या है निपात शब्द है अब यह आपको chapter पूरा समझा गया है कि chapter को करना किस तरीके से है क्या क्या इसके अंदर points है वो मैंने एक बार फिर आपको clear कर दिये है अब हम इसका भ्यास कार्य करने जा रहे है कि सही उतर के आगे सही का चीन लगाई यानि कि MCQs दिये गए है तो सबसे पहले मैं आपको बोलनुगी पहला है कर पार अपना पार ध्यान पूर्वक पड़ो यहां पे हम करेंगे MCQs इसका कर पार्ट है अपना पार ध्यान पूर्वक पड़ो जिसको underline किया गया है ध्यान पूर्वक में हमें चार option दिये गए है रितिवाचक, कालवाचक, स्थानवाचक, परिमानवाचक क्या आजाएगा रितिवाचक रितिवाचक खाना खाने दैश पानी मत पियो सही संबंद वोतक शब्द हमने लिखना है के बाहर, के पहले, के बाद, के आगे खाना खाने के बाद पानी मत पियो तो इसका जो third option है वो आजाएगा के बाद के बाद third है इसका जल्दी उठो, डैश तुमें स्कूल भी जाना है सही समुच्य वोतक शब्द लगाना है इसके अंदर समुच्य वोतक जो दो शब्दों, वाक्यांशों या उप वाक्यों को जोडते है जल्दी उठो तो किसे किसे तुमें स्कूल भी जाना है जल्दी उठो इसलिए तुमें स्कूल भी जाना है जल्दी उठो तो उसका reason बदाने है कि जल्दी उठने का रीजन क्या है क्योंकि तुम्हें स्पूल भी जाना है तो यह थार्ड इसका अप्शन हो जाएगा क्योंकि क्योंकि कि इसके बाद है फूर्थ डैश कितनी गंदगी है सही विसम्यादी को तक अब गंदगी पर मैंने आपको छी का दिया हुआ है सामने से बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो रहा है ओ वा आ और छी तो फूर्थ इसका पाट आजाएगा छी अंगा पाट है इसका मुझे डैश पाचर पे चाहिए सही निपाच शब्द भरिये मुझे मात्र पाचर पे चाहिए या केवल पाचर पे चाहिए इसके अंदर मात्र भी आ सकता है इसमें जो आपको ओप्षन दिया हूँ आप दर सकते है इसमें हमें इ cater दिया है तो हम आकिल ऑप्षन मात्र लगाएबे है कंवे है क्रिया की विषैष्टा बताने वाले शब्दो को休कर करिया की विषैष्च तो क्रिया विष खौ है क्रिया में कब लगाकर प्रिशन करने पर जो उत्र प्राप्त होता है मैंने आपको सारे कोशन्स बता दिये कि कौन से कोशन्स में क्या लगकर वो कोशन्स बनेगा और वो कौन सा क्रिया शेशन का भेद होगा अब अगर कब है तो कब हमें काल वाच्चक का बता रहा है क्रिया विशेशन उसकी बाद है गः पाट अचानक शब्द डैश क्रिया विशेशन का उधारन है अचानक शब्द अचानक तेजी से धीरे धीरे यानि कि कैसे हुआ इसमें ये प्रिशन उठता है तो अचानक ही हो गया तो ये क्या है रिति बाट्चा रिति बाट्चा उसके बाद हम लेते हैं जो शब्द क्रिया के नापतोल के बारे में बताते हैं उन्हें नापतोल सामने में समझा रहा है परिमान बाट्चा परिमान वाच्च दिया विशिशिए अंधा पाट है वे शब्द जिनकी रूप रचना पर लिंक वचन और काल आधी का कोई प्रभाव नहीं पड़ता उन्हें अविकारी शब्द कहते हैं सबसे पहली जो मैंने आपको डेक्रिशन बताई थी उसके अंदर तीन इनोरे फिलप्स दिये हुए है तो तीनों के अंदर हम क्या प्रभाव नहीं पड़ता अब है थर्ड थर्ड में हमें बहुत सारे शब्द दिये गए हैं कि निमली की शब्दों को उचित शिर्षक के नीचे लिखिए तो सबसे पहले जिदर आज जल्दी जल्दी इधर उदर बाहर सुख पूर्वक परियाप्त थोड़ा अवश्य अभी रात भर अधिक ये दिये गए हैं तो हमें चार आप्शन्स भी दिये हैं कौन-कौन से पहला रितिवाचक ये थार्ड कौशन है रितिवाचक दूसरा है काल वाचक तीसरा है स्खान वाचक और चोथा है परिमान वाचक तो इसमें हमने जो शब्द हैं लगलग करने हैं सबसे पहला रितिवाचक के ढूंड लेते हैं जल्दी जल्दी कैसे हुआ जल्दी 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 जल्दी, सुख पूर्वर, यह भी रितिवाचक है और अवश्य है, उसके बाद है, हमने काल वाचक में लेना है, काल वाचक में आज, अभी, रात भर, यह हमें काल के बारे में उता रहा है, आज, अभी, और रात भर, यह हमें टाइम के बारे में उता रहा है, तो इसलिए काल वाचक में आगे, स्थान वाचक, स्थान वाचक में जगात अबताएगा, जिदर, इदर, उधर, बाहर, अंदर, वितर, तो इसको हम स्थान में ले लेने, जिदर इदर उदर और बाख तो परिमान में हम ले लेंगे थोड़ा, अधिक, परियाप्त ये सारे परिमान ले आ लेंगे परियाप्त फोड़ा और अधिक तो ये होगे परिमान बच्च के अशेशन के उसके बाद हम फोर्थ कोशन करते हैं इनिमली के वाक्यों में क्रियाप्शेशन शब्द रिखांकित करते हुए उनका भेद बताईए इदर उदर क्यों वूम रहे हो कोशन नमबर फोर भेद बताने है कोव का तो पहला जिसको हमने अंडरलाइन करना है वो इदर उदर इदर उदर तो ये कौन सा है स्थान वाक्यों के लियाप्शेशन स्थान वाक्यों के लियाप्शेशन उसके बाद है ख़ब सूर्या धीरे धीरे पूरा उदर हो गया कैसे हो गया तो रितिवाचग आ गया धीरे-धीरे तो इसमें हम अंडरलाइंग क्या करेंगे धीरे-धीरे और यहां हम लिखेंगे कैसे हो है रितिवाचग में दपाई दोनी आजकल खूब खेल रहा है आजकल तो वो क्या है काल वाचग के बारे निकता आ रहा है तो हम यहाल लिखतेंगे आजिकल और काल वाच। उसके बाद घो पार्ट . घो शुनील उपर बैठा है उपर स्थान वाच। तो हम यहाँ उपर को अडरलाइंड करदेंगे उपर और स्थान वाच। पानी तेजी से बहरा है, अब जो तेजी से है, वो क्या है, पानी किस तरी किसे बहरा है, तेजी से, तो वो रिति वार्चन, तेजी से, तेजी से, रिति वार्चन, कैसी बहना है, आंसर में यमें तुरह चल आ है, देल जीटे, ध्यान से पाठ पड़ा करू, ध्यान से, कैसे पाठ पड़ा करू, ध्यान से, तो ये रिति बाचा, ध्यान से, रिति बाचा, पानी का गिलास नीचे रख दो, छवर पाठा है। नीचे रख दो, नीचे जधा है तो स्थान हमरे लख दो, यहाँ पर हम इसको ले लेंगे स्थान हमंचे। तो यह क्या हो गया यह हमारे प्रिया विशेशन को रिखांकित कर भेद के उनके भेदों के नाम हो गया आगे हम करते हैं कोश्चन नंबर फाइव अब हम बात करते हैं question number five की रिकत्सान से उचित संबंध बोदक शब्द भरिये question number five संबंध बोदक मैंने आपको उबताया है कि के साथ के पास के पहले के बाद और के बस यह वाले ऐसे जो शब्द है है साथ में केज रूर्ट लगेंगा तो हम इसमें रिकत्सान भरनेização हैं का मुझे बरफी डैश रसमूला भी चाहिए मुझे बरफी के साथ डैश मैट्रो स्टेशन है मेरे घर के पास मेट्रो स्टेशन है के पास गव है नहाने डैश पसीना सुखालो नहाने के पहले के बाद में कैसे होगा के पहले पसीना सुखालो तो गव पाद है इस काम डैश ये भी कर देना इस काम के बाद ये भी कर दे न, इस काम के बाद, ये भी कर दे न, तो अंगा पाठ है, शिरी राम, लक्ष्मन और सीता, दैश वन में गए, शिरी राम, लक्ष्मन और सीता के साथ, के साथ, वन में गए, आगे है, निमल की तरीकिस्थानों की पूर्ती, उची स्मुच्य बोधक शब्द से क सुमुच्य पोदक शब्द भी हमने किये हैं कि जो दो शब्टों, वाक्याइशों या उपवाक्यों को जोड़ते हैं, उनको हम सुमुच्य पोदक शब्द कहते हैं, तो सबसे पहले हम कह करेंगे, परसाद जी डैश, निराला जी हिंदी के महा कवी हुए हैं, जब दो नाम आ जाते हैं तो उसमें हम और लगाते हैं तो question number six हम यहां लिखेंगे क़ पाट वे और लगें अपर साध जी और नीराल्णा जी का में हम करेंगे अगर परहेज रखोगे डैश स्वस्त हो जाओगे अगर परहेज रखोगे तो शिक्र स्वस्त हो जाओगे तो नेक्स्ट है आपने बुलाया था डैश मैं यहां आया हूँ आपने बुलाया था इसी लिए मैं यहां आया हूँ इसलिए घवपाट उसने दर्वाजा बंद किया डैश कोई अंदर ना आ सके उसने दर्वाजा बंद किया ताकि कोई अंदर ना आ सके यह इसको सुच्छे वदक शर्त कहते हैं यह इनको दो बाते को जोड़ रहे हैं तुम्हें फ्रिज रखना है तुम्हें फ्रिज ख्रीदना है डैश टीवी तुम्हें फ्रिज ख्रीदना है या तीवी, दोलों में उप्शन दिखा लिया, तो या लगा देंगे यहाँ पर लोग। चप आठ में है, वहाँ लाइट लगवा दीजिए, दैश किसी को आने जाने में असुधा ना हो, जिससे लिए। चप आठ है, सुर्योध्य हो गया था, डैश जागना पड़ा, अतहें जागना पड़ा। यह भी उच्छे बोदक का ही एक शक है, आगे हम इसका सेवन कोश्चिन करेंगे, उचित विस्मयादी बोदक शबत भरकर रिकस्थान भरिये, विस्मयादी बोदक, तो कोश्चिन नमबर सेवन में यहाँ कर रहे हो, डैश इतना विनाश कुछ तो दया करो, अरे, इतना व तो कमाल ही कर दिया, तो हम प्रशंसा कर रहे हैं, तो यहाँ पर शाबाश, शाबाश, तुमने तो कमाल ही कर दिया, यह already sign लगा हुआ है, यह आप नहीं लगा हुआ है, डैश तुम ऐसा नहीं कर सकते, अरे, तुम ऐसा नहीं कर सकते, अरे, डैश जो कोई भी आगे बड़ा warning दे रहे हैं तो ख़बरदार या साफ़दन दोनो आ सकते हैं तो हम खबरदार डाल दे या साफ़दन डाल दे या दोनों डाल दे कोई बार बार दे डैश पिंकी को चोट लग defens ओ, तिंती को चोड़ लगए, ओ, तो ये भी इसमे आती गोदक शब्द है, तो हमारा जो आगे क्रियावशेशन शब्द है, तो आप इन शब्दों को सरकल करके, यहां पर आपको स्पेस भी दिया गया, एक बोक्स के अंदर, उसमें आप राइट कर दोगे पैंसिल से, और अपना भूक को पैंसिल से करोगे पूरा, और होप करती हूँ कि आपको यह सारा अपको समझ आ गया होगा, और आप पैंसिल से ही अपनी बूक के अंदर इसको फिल झाल झाल